Hello my dear friends, brothers and sister, आप सभी लोगों को नमस्कार, सादर प्रणाम एंड जय हिंद। आपके अपने यूट्यूब चैनल dilli maths में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। आज चर्चा का बिंदु है कि UP TGT PGT 2022 की सबसे बड़ी महाखुशखबरी। आगे है कि DIOS अधियाचन नोटिस जारी, अब बढ़ेंगे पद UP TGT PGT में। तो मित्रों वीडियो को अंत तक देखिएगा, पूरा क्लियर हो जाएगा। तो मित्रों आज का और अभी का ये वीडियो बहुत ही उपयोगी एवं महत्वपूर्ण साबित हो सकता है सभी प्रतियोगी शिक्षकों के लिए। तो मित्रों UP TGT PGT 2022 के अंतर्गत आप लोग जानते हैं कि कल ही शिक्षा निदेशालय की तरफ से एक नोटिस निकल कर आई है कि जिसमें समस्त विद्यालय निरीक्षक को आदेश दिया गया है कि हर हाल में जो भी UP TGT PGT 2022 के रिक्त पद हैं या खाली पद हैं जिनका कि अधियाचन अभी तक भेजा नहीं गया है, उनको अतिशीघ्र यानी कि जल्द से जल्द भेज दिया जाए। आगे है कि इस पर DIOS ने अमल करना भी शुरू कर दिया है और उसी दिन DIOS की तरफ से कई लेटर भी जारी हुए हैं जो कि विद्यालय में प्रधानाचार्य प्रबंधन के लिए जारी किए गए हैं। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि कार्यालय जिला विद्यालय निरीक्षक गाजीपुर की तरफ से 28 मार्च 2022 को यह आदेश जारी किया गया है, जिसमें कि कहा गया है कि जितने भी प्रबंधक हैं, प्रधानाचार्य हैं, अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालय को हर हाल में 30 मार्च 2022 का जो अधियाचन है उसको भेजने का कष्ट करें। मित्रों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, जिससे सभी भाई बहनों को ये महत्वपूर्ण सूचना मिलती जाए। आगे है कि आप सभी प्रतियोगी शिक्षक जानते हैं कि UP TGT PGT 2022 के अंतर्गत वैकेंसी आनी है, लेकिन बहुत से ऐसे विद्यालय हैं जहां से अभी तक रिक्त पदों का ब्यौरा चयन बोर्ड को नहीं भेजा गया, न चयन बोर्ड को ब्यौरा प्राप्त हुआ है और इस पर और इस पर भर्तियां होनी है। इसके लिए अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा विभागों को आदेश किया गया था कि जहां पर भी रिक्त पदे पड़, रिक्त पद पड़े हुए हैं उन पदों को अतिशीघ्र अधियाचन मंगाकर भरा जाए। तो कहें कि उसी कड़ी के अंतर्गत यहाँ पर हम देखते हैं कि जिला विद्यालय निरीक्षक DIOS Ghazipur की तरफ से समस्त विद्यालय के प्रधानाचार्यों और प्रबंधकों को आदेशित किया गया है कि 30 मार्च 2022 हर हाल में जो भी अधियाचन रिक्त पड़े हैं वो उनको भेज दिया जाए और उसका पूरा ब्यौरा जो है वो भी आगे की कार्रवाई के लिए भेजा जाए। आगे यहाँ पर लिखा है कि जो माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड का पोर्टल है उन पर ऑनलाइन अधियाचन वाला प्रेषित करना है, यानी कि ऑनलाइन अधियाचन प्रेषित करना है और साथ में हार्ड कॉपी जो है तो शिक्षा निदेशालय कार्यालय में भेजना है कि आपने जो अधियाचन ऑनलाइन दिया है को तो भेजा है कि नहीं भेजा। कुल मिला के कहें तो काम बहुत तेजी से चल रहा है, लेकिन अभी इसमें समय लगेगा क्योंकि चयन बोर्ड की तरफ से अभी कोई औपचारिक सूचना जारी नहीं हुई है। अगर समस्त पदों का अधियाचन आ जाता है तो यह समझो कि निश्चित रूप से निश्चित रूप से जो पद हैं वह बढ़ेंगे। अभी हाल में देखें तो पदों की संख्या जो निकल कर आई है वह 5000 के आसपास या बावन सौ के आसपास पद पहुंचे हैं, जिसमें कि अभी समायोजन होना है। तो कहें कि 4000 के आसपास UP TGT PGT के पद थे। अब यहाँ पर पद काफ़ी कुछ बढ़ जाएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें जो नॉन पेमेंट वाले जो तदर्थ शिक्षक हैं, मेन कॉन्सेप्ट है तदर्थ शिक्षक है, उनको नहीं जोड़ा है, जबकि उन पदों को जोड़ा जाना चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताने का कष्ट करें कि क्या नॉन पेमेंट वाले तदर्थ शिक्षकों के पद जुड़ना चाहिए या नहीं जुड़ना चाहिए। अगर ये तदर्थ के पद जुड़ जाते हैं तो एक अच्छी खासी भर्ती हम सभी प्रतियोगी शिक्षकों को या सभी भाई बहनों को देखने को मिलेगी। नहीं तो यही भर्ती क्या होगी, या तो 4000, 5000 या तो 6000 या 7000 तक ये भर्ती सिमट कर रह जाएगी। तो आप सभी प्रतियोगी शिक्षकों को यह बताना होगा कि क्या आप 4000, 5000, 6000 या 7000 के पदों से संतुष्ट हैं। कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा। तो मित्रों, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इसी तरह की शिक्षा संबंधी जानकारी के लिए आप कमेंट सेक्शन में लिखें, जिससे कि हम आपकी बात को आगे पहुंचा सकें। युवाशील नेता या प्रतियोगी मोर्चा के जो अध्यक्ष, उनको आपकी बात को हम प्रकट कर सकें कि ये विचारधारा आ रही है। तो मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, जिससे सभी लोगों को ये बातें फैल जाएं और सभी लोगों को जानकारी मिल जाए। अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।